पूरा वीडियो ध्यान से देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए तो चलिए स्टार्ट करते आज का पहला सवाल बिते दिनों देख के किस ऑटोमवाइल कंपनी ने दक्षिन फिरका में गोल्ड अबॉर्ड जीता है तो आपसाने इस राइड आंसर महिंद्रा महिंद्रा एन महिंद्रा जो गाड़ी बनाती है उसे दक्षिन फिरका में गोल्ड अबॉर्ड मिला है ठीक है और दिया है किसने तो National Automobile Dealer Association ठीक है आगे बढ़ते हैं बिते दिनों किस भारतिय खिलाडी ने अंतरा स्ट्रे क्रिकेट से सन्यास की घोसना की है बहुत ही important सवाल है क्योंकि ये हैं युबराज सिंग युबराज सिंग ने अब इंटरनेशनल क्रिकेट से सन्यास लेने की घोसना कर दिया है इनके थोड़ा से कैरियर पर नजर डालेंगे तो इन्होंने कुल 40 test match 304 ODI और 59 T20 match खेले हैं जिसमें से सबसे सफल रहे ये 8701 ODI ये बनाए हैं आगे बढ़ते हैं बिते दिनों प्रियूत चान ओचा किस देश के नए प्रधान मंत्री होंगे तो ये बने हैं थाइलेंड के थाइलेंड में इन्होंने चुनाब जीता है और अब यह वहाँ के प्रधान मंत्री बनेंगे यही है वो चान ओचा प्रियुत चान ओचा ठीक है राजधानी का है जी थाइलेंड के बैंकोंक और मुद्रव होँ का है बहत देखिए बैंकिंग में तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है वहाँ के करेंसी पूछा जाता है ध्यान में रखेंगे आप आगे बढ़ते हैं बीते दिनों किसने 2019 के कनडी याई क्यान ग्रैंड प्री में रिकार्ड तोर सात मीं जीत हाशल गया है तो वन लिवन लुइस हैमिल्टन लुइस हैमिल्टन ने सेवेस्टियल बेटल को हरा करके फिर से यह यह नो को वनलिडा error कौन से खिताब जीते थे वो मुनेक को ठीक है आगे बढ़ते हैं बीते दिनों किसने रिकॉर्ड बारहमी बार फ्रेंच ओपन मेंस सिंगल का किताब जीता है तो ऐसा करने वाले ये राफिल नडाल हैं स्पेन के खिलाड़ी है ये राफिल नडाल ने बारहमी बार फ्रेंच ओपन जीता है, Grand Slam होते हैं, चार परकार को उसमें से ये फ्रेंच दूसरा है जी ठीक है, पूरुस में ये राफिल नाडा जीते हैं और महिला में मैंने कल ही बताया था आपको एसले वाटी जीते हैं, जो कहां कहे हैं, औस्टेलिया के यो पहली बार जीते हैं, ठीक है, आग इमेज देखेंगे आप, आपको पहचान में आजाएंगे, अगर आपने टाइगर जिन्दा है या एक ठाइगर देखा होगा तो, इन्हें 1999 में ग्यान पीट प्रूसकार से सम्मानित किया गया था, जो भारत का सरबोच साहित सम्मान है, इन्हें पदम सरी और पदम भूसन से भी सम्मानित किया गया है, आगे बढ़ते हैं, भारत के सबसे मुल्यवान कंपनी कौन बना है, तो मैंने कुछ दिन पहले बताया था कि TCS को पीछे करके Reliance बना है, लेकिन आप एक बार फिर से TCS आगे निकल गया है Reliance से, तो अब आप याद रखेंगे TCS, Tata Consultancy Service, इंड Headquarter Mumbai में है, नतराजन, चंदर सेखरन इनके Chairman है, और राजेस गोपिनाथ MD&CO है, तो MD&CO और Chairman का नाम आप याद रखेंगे, आगे बढ़ते हैं, बिते दिनों भारत ने किस देश को एक Cricket Stadium Gift करने की घोसना की है, बड़ा आजीब सा News है, लेकिन अच्छा News है क्योंकि President है, वो Cricket के बहुत सोखीन है, जो अभी कुछ दिन पहले इंडिया आया थे, तो MD&CO के साथ वो दिल्ली में IPL मैच भी देखने गये थे, और जब MD&CO गये तो वहाँ पर उनको एक Bad Gift किया था, जो अपने सारे Player के Signature किया हुआ, अब उस देश में ये Stadium बनाने की बात कर रह सकते करी है, जिसका राष्ट-पती के चुनाव जीते हैं, अभी-अभी इनके राष्ट-पती के नाम पर इनके Capital का नाम रखा गया है, तो Capital का नाम नूर सुल्तान है, ये वाले राष्ट-पती नहीं, ये जो पिछला राष्ट-पती थे, बहुत दिन 30 सालों तक रहे हैं र तो ये Greta Thunberg Greta Thunberg को दिया गया है मैंने कल ही इनके बारे बहुत अच्छे से बताया था डीटेल बताया था तो आपने अच्छा जवाब दिया इसका ऐसे ही जवाब दिया कि ये थोड़ा सा और डीटेल में लिखा कि ये Amnesty International का Headquarter लंडन में है आगे बढ़ते हैं 1961 में इसका अस्थापना हुआ था आज का सवाल लेते हैं बीते दिनों बोमेंस प्राइज फोर फिक्षन 2019 से कौन सम्मानित हुए हैं तो इनका अंसर आप करेंगे जितना हो सके डीटेल में करेंगे और मुझे दिजिए इजाज़त मिलते हैं कल नमस्कार